तेजस्वी यादव ने सीएम नीतीश कुमार को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि सीएम नीतीश कुमार फिर से महागठबंधन में शामिल होना चाहते हैं, लेकिन चर्चा के लिए दरवाजे पूरी तरह से बंद कर दिए गए हैं। नेता प्रतिपक्ष ने यह भी कहा है कि RJD हमेशा विचारधारा के साथ चलती है। बता दें कि सीएम नीतीश कुमार ने 2015 में महागठबंधन के साथ मिलकर ही बिहार में सरकार बनाई थी, लेकिन 2017 में वो फिर महागठबंधन से अलग हो गए और एनडीए में उन्होंने वापसी कर लिया। अब पांच राज्यों के चुनावी नतीजों में बीजेपी को मिली हार के बाद अब इनके सहयोगी दल भी पार्टी को आंख दिखाते और नसीहत देते दिख रहे हैं। इसके अलावा तेजस्वी यादव ने कहा है कि बीजेपी को लगता है कि वो पवित्र हैं, लेकिन बीजेपी ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बनाकर जांच कराने से क्यों डरती है? जनता ने बीजेपी को तीन राज्यों में हराया है, वहीं जनता ने अघोषित आपातकाल के खिलाफ वोट देकर उसे सबक सिखाया है। शुक्रवार को दोपहर दिल्ली से पटना पहुंचे बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि जब चुनाव आते हैं तभी बीजेपी को राम मंदिर की याद आती है। तेजस्वी यादव ने कहा कि अगर 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी फिर से जीत कर आई तो भगवान राम के बदले बीजेपी नरेंद्र मोदी का मंदिर बनवा देंगे। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी फिर से प्रधानमंत्री बने तो देश का संविधान ही खत्म हो जाएगा। इनका एक ही मकसद है कि आरएसएस का एजेंडा लागू करो, राजा की तरह राज करो और सबको गुलाम बनाकर रखो। नेता प्रतिपक्ष ने राफेल सौदे पर ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की मांग की। उन्होंने कहा कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। बीजेपी को लगता है कि वो पवित्र हैं, जेपीसी से जांच करा ले। बीजेपी जेपीसी बनाकर जांच कराने से क्यों डर रही है? इससे पहले तेजस्वी यादव ने ट्विटर के जरिए सीएम नीतीश पर जोरदार हमला बोला था। उन्होंने सीएम नीतीश पर जातिवादी और क्षेत्रवादी होने का गंभीर आरोप लगाया था। तेजस्वी ने लिखा कि बिहार में चाहे बहाली हो या कोई भी नौकरी हो, सिर्फ दो जाति और एक जिले के लोगों को ही मिलती है, जो जिला है नालंदा। इधर जदयू से भी तेजस्वी यादव पर बड़ा पलटवार हुआ है। जदयू प्रवक्ता ने तेजस्वी को मानसिक रोगी तक करार दिया है। उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव को स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे से मिल लेना चाहिए, वे कोई अच्छा मनोचिकित्सक से मिलवा देंगे। पटना से बिफोर प्रिंट की रिपोर्ट। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।